मेरा नाम शालिनी उन्नी कृष्णन था। मैं नर्स बन के लोगों को सर्व करना चाहती थी। अब मैं फातिमा बा हूँ, एक ISIS terrorist in Afghanistan jail. और मैं अकेली नहीं हूँ। मेरे जैसे thirty two thousand girls convert होके सीरिया और यमन के रेगिस्तान में दफन हो चुकी है। एक नॉर्मल लड़की को एक खतरनाक टेररिस्ट बनाने का सबसे डेंजरस खेल चल रहा है केरला में, और वो भी खुलेआम। क्या कोई नहीं रोकेगा इसे? ये है मेरी कहानी, ये है उन बत्तीस हजार लड़कियों की कहानी। This is the Kerala story.
Goosebumps, रोंगटे खड़े हो गए इस एक मिनट की टीजर को देखकर। आपको पता है 2010 से लेकर अब तक पिछले 12 सालों में केरला में बत्तीस हजार लड़कियाँ गायब हैं, जिनमें से 95% लड़कियाँ हिंदू हैं और 5% लड़कियाँ क्रिश्चियन हैं। इन लड़कियों के साथ क्या हुआ अब आप सुनिए, अगर आप सुन सकते हो तो। इन लड़कियों को बहला फुसलाकर या जबरन देश से बाहर ले जाया जाता है, जिसके बाद जो वॉर जोन कंट्रीज है, सीरिया, यमन, Afghanistan, इन देशों में इन लड़कियों को आतंकवादी कैंप्स में सप्लाई कर दिया जाता है, जिसके बाद इन लड़कियों के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। इनको सेक्स स्लेव्स की तरह ट्रीट किया जाता है या फिर इन लड़कियों का निकाह खूंखार आतंकवादियों से कर दिया जाता है। फिर इनसे सिर्फ बच्चे पैदा करवाए जाते हैं या यूँ कहे कि आतंकवादी पैदा करवाए जाते हैं, या फिर इन लड़कियों को खुद ही आतंकवादी बना दिया जाता है, इनका ब्रेन वॉश करके इनके माइंड को वॉश कर दिया जाता है, इनके दिमाग में आतंकवाद भर दिया जाता है। और वो लड़कियाँ जो इन सब चीज़ों का विरोध करती हैं, उनको एक कोठरी के अंदर, एक काल कोठरी के अंदर मारा जाता है, तड़पाया जाता है और फिर सीरिया और यमन के रेगिस्तानों में दफना दिया जाता है। ये कहानी है उन बत्तीस हजार लड़कियों की, और अब वो लड़कियाँ खत्म हो चुकी हैं और ये आंकड़ा हर साल बढ़ता जा रहा है। केरला में आतंकवादी संगठन सक्रिय है, पनप रहे हैं और वहां के लोगों को, स्पेशली लड़कियों को टारगेट किया जा रहा है। उनका धर्म परिवर्तन किया जा रहा है, उनको आतंकवादी बनाया जा रहा है, बहला फुसला कर उनको देश से बाहर ले जाया जाता है, काम के बहाने, प्यार के बहाने, और फिर उनको आतंकवाद में ढकेल दिया जाता है। ये सच है जो कि अब आपके सामने आएगा द केरला स्टोरी के रूप में। हमने द कश्मीर फाइल्स देखी, हमने द ताशकंद फाइल्स देखी, अब हम देखेंगे द Kerala story. देश में क्या हो रहा है इसके बारे में देशवासियों को पता होना चाहिए। हमारा केरला गॉड्स ओन कंट्री में जो गतिविधियां हो रही है उसके बारे में एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है, वरना देर हो जाएगी। और देर तो हो रही है, बत्तीस हज़ार लड़कियां ख़त्म हो चुकी है और ये आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। इस मूवी को प्रोड्यूस किया है विपुल अमृतलाल शाह ने और इस मूवी के डायरेक्टर हैं सुदीप्तो सेन। और जो ये लड़की आप देख रहे हो इसका नाम है अदा शर्मा। और जिस तरीके से अदा ने अभिनय किया है, जो इस रोल को निभाया है, ये तमाचा है उन बॉलीवुड के नेपो किड्स के मुंह पर जिनको एक्टिंग का ए भी नहीं आता है और फिर भी अपने बाप के दम पर बॉलीवुड में टिके हुए हैं। ह्यूमन ट्रेजेडी है, ये एक सच है जो आपसे अब तक छुपाया गया था, लेकिन अब ये सामने आएगा और आना भी चाहिए। बॉलीवुड के गलियारों में एक ऐसी फिल्म बन के आ रही है जो कि आपको अंदर से झंझोड़ देगी। आप हिल जाओगे, रात भर सो नहीं पाओगे जब आपको पता लगेगा कि इन लड़कियों के साथ आखिर हुआ क्या। इस टीजर को रीच नहीं मिल रही है, इसकी रीच को रोका जा रहा है। किसी और बॉलीवुड नेपो किड्स की मूवी होती तो अभी तक मिलियन व्यूज आ चुके होते, करोड़ों व्यूज आ चुके होते, लेकिन अभी तक इस टीजर में करोड़ों तो छोड़ो, दो लाख व्यूज भी नहीं आए हैं, क्योंकि इसकी रीच कम करी जा रही है। लेकिन आप लोगों से मेरा अनुरोध है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए, जितना हो सके शेयर कीजिए, क्योंकि किसी ने हिम्मत जुटाकर इस मूवी को बनाया है और आपको सच दिखाने की कोशिश करी है। और ये सच आपके घर में आपकी बहन बेटियों तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वही है इन सब आतंकवादियों का सॉफ्ट टारगेट। धन्यवाद।